नमस्कार साथियों, क्या वजह है संस्कृति का जो पतन या आज की युवा पीढ़ी जिस मार्ग पर जा रही है, जवाबदार कौन है? कभी हमने सोचने का प्रयास किया या हमें जानने की कोशिश करें, इस माहौल के पीछे होने वाले कारणों को जानने की कोशिश करें। जो जॉब में है, नौकरी पेशा है, उनका रात्रि में देर रात तक बाहर जाना, क्योंकि आजकल कई जगह देखने में आता है रात की शिफ्ट भी शुरू हो चुकी है, जिससे महिला और पुरुष दोनों ही कार्य करते हैं। उनका समझ में आता है बाहर रहकर कार्य करना, आधी रात तक बाजार में घूमना। लेकिन आज जो फैशन का दौर चल पड़ा है, पब पार्टीज हो रही हैं, आए दिन देखने में माहौल आता है कि लड़के लड़कियों के झगड़े नशे की हालत में, उस वेशभूषा में जो कि हमारी संस्कृति के विरुद्ध हैं, ऐसा माहौल का निर्माण किन वजह से हो रहा है? ऐसे कौन से कारण हैं जिसके पीछे आज का युवा राह से भटक करके इस कुमार्ग की तरफ अग्रसर हो चला है? क्या पेरेंट्स जिन्होंने अपने बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए उन्हें भेजा, लेकिन उसके बाद में वो किस माहौल में रह रहे हैं, पढ़ रहे हैं या किन के साथ उठ बैठ रहे हैं, इसको जानने से अपने आप को दूर करा। हमें अगर संस्कृति के उत्थान की बात करते हैं और संस्कृति बचाने की बात करते हैं तो हमें हर पल ये प्रयास करना होगा कि ऐसे माहौल को होने से रोका जाए। एक विषय और देखने में आता है, live in relations. जो मकान मालिक अपने मकान को ऐसे बच्चों को किराए पे दे रहे हैं, अगर वो भी अपना नीति कर्तव्य एक बात दिल में ये सोच लें कि पैसे की एक अभिलाषा को, पैसे के दौलत के मोह को छोड़ करके संस्कृति के उत्थान में अपना योगदान देना चाहें, अगर एक बार कोशिश करें कि उन बच्चे को जो मकान में रह रहा है, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं इनके रिश्तों में कुछ गड़बड़ है, तो आप उनके पेरेंट्स से संपर्क करके उन्हें सचेत कर सकते हैं और होने वाले किसी बड़े हादसे से उस बच्ची को आप बचा सकते हैं। लेकिन हम लोग खामोश हो जाते हैं। समाज भी ऐसी हरकतों को देखते हुए आंखें बंद किए हुए है। प्रशासन और शासन के ऊपर ढोल करके हर किसी घटनाक्रम के लिए शासन को या प्रशासन को जवाबदार बना देना या उन्हें ही हमेशा गुनाह का, किसी आरोप का, किसी अत्याचार का गुनहगार बना देना, ये समाज की बहुत बड़ी गलती है। समाज को स्वयं को इस युवा पीढ़ी के दृष्टिकोण को बदलने में, में अपना योगदान देने के लिए आगे आना होगा।
आज जगह जगह पर smoking का, ड्रिंक का एक ऐसा गंदा माहौल का निर्माण हो चला है। पब पार्टीज फैशन में आ गई हैं, कई सारे वीडियोस देखने में आते हैं जिन पब पार्टीज के अंदर अलग अलग छोटे कैबिन बना दिए जाते हैं और लड़के लड़की बहुत बदहाल अवस्था में वहां पाए जाते हैं। स्वाभाविक तौर पर वो किसी न किसी घर की बेटी है, किसी न किसी भाई की बहन है, लेकिन समाज की आंखें मूंद लेने से आज हमारी व्यवस्थाओं में या उनके शौकों को पूरा करने में अभिभावकों के द्वारा, पेरेंट्स के द्वारा जो उनकी आज़ादी को नज़रअंदाज किया जा रहा है, ये घटनाक्रम बहुत ज़्यादा समाज में आज देखने को मिल रहे हैं। आज समाज जिस गंदे माहौल की तरफ बढ़ चला है, पेपर में, मीडिया में, कई बार सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियो वायरल होते हैं जिससे कि हमारी निगाहें, खुद की निगाहें समाज के सामने, जब किसी लड़की का चेहरा सामने आता है, बच्ची का चेहरा सामने आता है, वो परिवार तब अपनी आंखें झुकाता है और नजरें चुराता है। ऐसी अवस्था को रोकने के लिए अगर पेरेंट्स और अभिभावक पहले से ही जागरूक हो जाएं तो इस होने वाले हादसों को हम रोक सकते हैं और बचा सकते हैं। और साथ ही जो मकान मालिक अपने मकान किराए पे देते हैं, उनका भी दायित्व बनता है कि वो ऐसे बच्चों को मकान देने के साथ साथ में उनके पेरेंट्स को सूचना दे कि वो बच्ची किनके साथ रह रही है, उसका साथी कौन है, क्या उनकी पेरेंट्स की निगाहों में, उनकी सोच में, क्या उनके नॉलेज में, जानकारी में ये बात है कि बच्ची किसके साथ वह जीवन यापन कर रही है। अगर हम जागरूक होंगे तो स्वाभाविक तौर पर हमारा समाज एक सशक्त होगा और मजबूत होगा और हम कहीं ना कहीं एक देशभक्ति में बॉर्डर पर जाकर के नहीं, देश में रहकर अपने घर से भी समाज और संस्कृति में अपना योगदान दे सकते हैं। मैं समझता हूं मेरा ये विषय बहुत लोगों के छोटी सी बातें समझ में आ गया होगा। आइए हम एक उत्थान की तरफ अपना कदम बढ़ाएं, जागरूक नागरिक बने और देश की युवा संस्कृति बचाने में अपना योगदान दें। आपको लगता है मेरा विषय सही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर कीजिएगा। संस्कृति बचाने में अपना योगदान दें, आगे आएं, हाथ से हाथ मिलाएं। जय अम्बे, जय माता दी, सनातन धर्म की जय हो।